सो हेलो एवरीवन, क्या हाल है स्टूडेंट्स? होपफुली सब अच्छे होंगे। और भाई अपनी सीजीएल 2024 की तैयारी ना जोरों शोरों से आपकी चल रही होंगी, ठीक है। देखो आज का लेक्चर ना बड़ा खास रहने वाला है। देखो मैंने क्या किया, जो हमारा सेशन चल रहा है, मैंने क्या करवाया आपको, मैंने पाँच लेक्चर्स लिए, एक <coughs> नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार, नंबर पांच। और इनका डिफिकल्टी लेवल कैसे था कि ये सबसे पहले के क्वेश्चन थे मेरे पास, मतलब ये कब के क्वेश्चन थे, ये मेरे पास दो हज़ार अठारह उन्नीस के क्वेश्चन, उन्नीस बीस, बीस इक्कीस, बाईस तेईस, और यहाँ पे कुछ मेंस के क्वेश्चन थे, है ना। और ये हमने किस में किया, ये हमने किया percentage and profit and loss में। ये किसमें किया हमने, परसेंटेज और प्रॉफिट एंड लॉस में। आज के लेक्चर में मैं कुछ खास लेके आया हूं, क्या कि परसेंटेज के 2023 के जो क्वेश्चन थे ना, बेसिकली 2022 तक के क्वेश्चन में डिस्कस किए थे, बिकॉज 2023 के अलग से मैं करवाने चाह रहा था, पहले इसके फिर मैं प्रॉफिट लॉस के, अभी इसके एक सेशन शायद और आएगा उसके बाद, ठीक है। मतलब अब सीजीएल प्री 2023 में जो क्वेश्चन आए थे ना, आज हमने वो डिस्कस कर रहे हैं। <coughs> क्यों, why this question are so important, because आपको पता चलेगा कि प्री में किस लेवल के क्वेश्चन आते हैं। मतलब आपको ये पता चलेगा कि प्री एग्जाम का आपका <laughs> लेवल क्या है। भाई मैं प्री में किस तरह के क्वेश्चन से मुझे टैकल करना पड़ेगा सब सबसे पहले, ठीक है। दूसरी बात क्या है, क्या कोई क्वेश्चन रिपीटेड होते हैं, <coughs> किस तरह के क्वेश्चन रिपीट होते हैं, मुझे वो भी आज की क्लास से बेसिकली पता चलने वाला है। और जो रिपीटेड क्वेश्चन है उनको इजी वे से कैसे करना है, इजी वे से करना कैसे है, <coughs> बेसिकली हम आज ये जानेंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला लेक्चर, प्लीज लाइक करो, शेयर करो और कमेंट करना तो भाई बिल्कुल नहीं भूलना, क्लियर। और अगर आपको कोई पर्टिकुलर चैप्टर भी पढ़ना है ना, जैसे आपको लगता है कि उसकी थ्योरी आपको चाहिए या कुछ और आपको करना है, तो प्लीज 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 गाइड कीजिए, डेफिनेटली मैं वो आपके लिए लेके आऊंगा, <coughs> ठीक है। तो परसेंटेज SSC CGL 2023 के क्वेश्चंस आज हम डिस्कस करने वाले हैं। उसके पहले क्या कोई ऐसा तरीका है, देखो मैं एक ही बात मानता हूं, आप जितनी मर्जी बुक ले लो, बहुत सारे लेक्चर्स में बताई होगी, आप कोई बुक उठा लो, है ना, उसको करना स्टार्ट करो, कहां तक करोगे, फिर दूसरी बुक उठाओगे, <coughs> उसमें कुछ नया मिल जाएगा। फिर तीसरी बुक उठाओगे, because होता क्या है बुक्स में, हर बुक में कुछ ना कुछ नया आपको अलग मिलेगा। कोई बुक को कंपाइल नहीं करती सारा का सारा सिलेबस। मैं एक ही बात हूँ, किसी में कोई शॉर्टकट अच्छा हुआ, किसी में कोई शॉर्टकट, बट अगर आप ये कहो कि मुझे एक ही जगह पे सारा कुछ मिले, <coughs> आप कहो ये एक ही प्लेटफॉर्म पे मुझे सारा कुछ मिले, पॉसिबल है? यस इट इज पॉसिबल। कहाँ पे वो पॉसिबल है भाई? यहाँ पे। SSC CGL का सब्सक्रिप्शन जो पहले 7500 का था, अब कितने का? सिर्फ 4999 का, 4999 का फुल सब्सक्रिप्शन मेरे को देखने को यहाँ पे मिल रहा है, जिसके अंदर जैसे कौन सी पोस्ट है आपकी, ऑडिट ऑफिसर हो गया, आपका एग्जामिनर हो गया, ठीक है, आपका सेंट्रल एक्साइज में हो गया। एक मैंने सिक्स एंड सेवन्थ ग्रेड पे की वीडियो भी बनाई है, अगर आपने ध्यान से देखी हो, सिक्स ग्रेड पे एंड सेवन्थ ग्रेड पे <coughs> इसकी मैंने वीडियो भी बनाई है, वो ध्यान से देखिएगा। क्लियर, आपको पता चलेगा किस किस टाइप की पोस्ट है, कितना कितना पैसा मिलता है, कैसे कैसे मिलता है और कहाँ से कहाँ तक वेरी करती है पोस्ट, क्या क्या काम होता है उसमें, थोड़ा वही जॉब प्रोफाइल भी थोड़ी बताइए। इस फोर ट्रिपल नाइन में क्या मिलेगा आपको? सबसे पहले <coughs> आपको मिलेंगे वीडियो लेक्चर्स। नंबर दो पे क्या मिलेगा आपको? टेस्ट सीरीज मिलने वाली है, सॉरी यहाँ दिख नहीं रहा है, पीडीएफ, करंट अफेयर्स, बाईस सौ प्लस सिलेक्शन है हमारे पास। अगर मैं बात करूं बेल्ट के अंडर कितने सिलेक्शन है, 2200, इतने सिलेक्शंस हैं हमारे पास। Clear? So please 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 like कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए। नेक्स्ट है मेरे पास क्या है, नेक्स्ट है मेरे पास व्हाट्सएप ग्रुप, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, तो प्लीज इसे भी आज के आज अवेल कीजिए, और क्योंकि इसमें कोई ना कोई वीडियो पीडीएफ वगैरह आती रहती है तो काम आएगा। <coughs> चलिए जी, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये 2023 प्री क्या सारे के सारे परसेंटेज के क्वेश्चन को हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। If A is 95% of B then what percentage of A is B। देखो सारे के सारे ऑप्शन क्या दिए हैं, 100, तीन बटे उन्नीस, एक सौ चार, सात बटे उन्नीस, एक सौ सात, सत्रह बटे उन्नीस, एक सौ पाँच, पाँच बटे उन्नीस, ये मेरे पास ऑप्शन दिए ना। देखो उसने बोला ए और ये बी है, वो कह रहा है कि अगर बी मेरे पास 100 है तो ए कितना होगा, डेफिनेटली 95। उसने क्या बोला, A is 95% of B, just कर देम, ये कितना होगा 19 और ये कितना होगा आपके पास 20, है ना, 19 और 20 होगा। नेक्स्ट देखो, what percentage of A is B, भाई बी ए का कितना परसेंट है, मतलब क्या करोगे 20 बटे उन्नीस गुना 100%, यानी ये कितना है आपके पास दो हजार बटे उन्नीस परसेंट, कुछ ऐसा ही आया। चलो भाई डिवाइड करना शुरू करते हैं, या मैं ऐसे करूं, इसको ऐसे लिखूं 1900 plus 95 plus 5 divided by 19 divided by 19 और डिवाइडेड बाय 19।
सीधा साधा आंसर आपको दिख गया होगा अब तो। मैंने क्या किया, मैंने 2000 के वो फैक्टर तोड़ लिए जो 19 से पूरी तरह से डिवाइड होते हैं। जैसे मैं बात करूं, ये जाएगा मेरा 100 टाइम्स, ये जाएगा मेरा 5 टाइम्स, तो कितना बचा फाइव बाई नाइनटीन, तो कितना बचा एक सौ पाँच, पाँच बटे उन्नीस परसेंट। ऑप्शन नंबर डी मेरा बिल्कुल सही उत्तर है इसका। इजी क्वेश्चन था, आज के क्वेश्चन काफी अच्छे रहने वाले हैं। <coughs> चलिए जी, <coughs> the ratio between monthly income and expenditure of Vedic is eight ratio five. ये भी आपका SSC CGL 2023 प्री का क्वेश्चन है। <coughs> If his income increased by 20% and expenditure increase by 30%, भाई इनकम इंक्रीज होगी कितने से, 20% से, और एक्सपेंडिचर कितने से होगा 30% से। Then find the percentage increase और decrease in his monthly savings. मतलब सेविंग में कह रहा है भाई कितने परसेंट इंक्रीमेंट है डिक्रीमेंट आप करेंगे। देखो अगर मैं बात करूं बेसिकली मेरे पास होता क्या है, इनकम क्या होता है आपके पास, एक्सपेंडिचर प्लस इनकम होता है मेरे पास एक्सपेंडिचर जमा saving. The ratio between monthly income of expenditure and Vedic. देखो भाई अगर मैं बोलूं income is equal to expenditure plus savings है। अच्छा इनकम मैंने बोला ये किस किस का रेशो है, इनकम और एक्सपेंडिचर, यानी 8 है, ये 5 हो गया तो डेफिनेटली 3 होगा, <coughs> यही होना चाहिए। अगर मैं बोलूं ये इनकम 80 है, एक्सपेंडिचर 50 है और ये 30 है, मैंने सबको सेम नंबर से मल्टीप्लाई कर दिया, तो इसमें कोई भी घबराने वाली बात नहीं, कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं, ठीक है। क्योंकि जब मैं किसी रेशो में किसी दो चीजों को तोड़ता हूं, सेम नंबर से डिवाइड करूं, सेम से मल्टीप्लाई करूं, वो चेंज नहीं होगी। चेंज कम होगी जब उसमें आप ऐड करोगे या सब्ट्रैक्ट करोगे, ध्यान रखिएगा, क्लियर, क्योंकि रेशो में आप डायरेक्टली ऐसे कर नहीं सकते। अच्छा, if income increase by 20%, देखो भाई इनकम को 20% इंक्रीज कर दिया, यानी 80 का 20% 16, ये कितना हो गया 96 हो गया, ठीक है। And expenditure increase by 30%, भाई एक्सपेंडिचर को 30% बढ़ा दो, प्लस 15 बढ़ा दो, ये कितना हो गया 65 हो गया। तो इसका मतलब डेफिनेटली जो मेरी सेविंग्स है वो कितनी रही होगी, पैंसठ छियासठ थर्टी वन, छः तीन नौ पाँच एक छः नाइन्टी सिक्स, यानी एक का इंक्रीमेंट हुआ कितने पे, 30 पे गुना ऑफ 100%, तो ये कितना हुआ टेन बाय थ्री परसेंट, इसे मैं क्या बोलूंगा three one by three percent का इंक्रीमेंट। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही उत्तर है इस प्रश्न का, क्लियर। तो डी बिल्कुल <coughs> सही आंसर है इस क्वेश्चन का, क्लियर। जल्दी से नोट कीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, क्लियर। तो that was very easy question, पहले जो दो क्वेश्चन थे हमने बड़े इजी से किए हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। <coughs> ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट था। अगर मैं बात करूँ ना, किसी भी सेट में आओ ना, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही था, क्योंकि ये ऐसा नहीं था कि आप आंख उठाई और आपने क्वेश्चन करना स्टार्ट कर दिया, कुछ अलग था इस क्वेश्चन में। <coughs> देखो, Suhani pays tax at the rate of thirty percent on her entire income of ninety thousand, यानी वो कह रहा है भाई उसकी टोटल इनकम नाइन्टी थाउजेंड है, उस पर थर्टी परसेंट का टैक्स दे रही है। ये किसकी बात हो रही है? सुहानी, ठीक है। सुहानी ने नब्बे हजार पे तीस परसेंट का टैक्स दिया, तो डेफिनेटली उसने यहाँ पे सत्ताईस हजार के अराउंड टैक्स दिया होगा। <coughs> इसका यूज है या नहीं है देखेंगे। अच्छा जी, और हर इंटायर रितिका पेस, अब रितिका की बात हो रही है, Ritika pays tax at the rate of forty percent entire income Y, यानी उसकी इंटायर इनकम वाई है, उसने फोर्टी परसेंट का मुझे पे दिया, यानी फोर्टी परसेंट हो गई, यहां से इतना आया होगा tax. If the overall tax rate is thirty seven percent, मतलब दोनों को मिला के जो मुझे टैक्स मिल रहा है वो कितना मिल रहा है? थर्टी सेवन परसेंट। कैसे करेंगे? और मुझे बताना वाई की वैल्यू। देखो सबसे पहली बात, एलिगेशन नाम की एक चीज होती है ना, उसका यूज करो। मैं मिटा रहा हूं उसको। चलिए भाई देखो वो क्या कह रहे हैं, अगर सुहानी की बात करें, सुहानी के बारे में कितना टैक्स है? तीस परसेंट, ठीक है। अगर मैं रितिका की बात करूं, इसके बारे में कितना टैक्स है? Forty percent, thirty percent, forty percent, और इनको मिला के कितना मिल रहा है? थर्टी सेवन परसेंट, ठीक है। <coughs> माइनस करो, फोर्टी माइनस थर्टी सेवन यानी कितना? थ्री परसेंट, और ये कितना है? Thirty seven minus of thirty, सात परसेंट। बेसिकली ये कितना है? थ्री रेशो सेवन। ये किसका है? सुहानी, और ये, ये किसका है? ये इंटायर इनकम का रेशो आ गया। क्लियर? यानी सुहानी की बात करें, तीन की वैल्यू कितनी है आपके पास? नाइन्टी थाउजेंड। कितने times? Thirty time, thirty thousand times. तो सात को भी आप थर्टी थाउजेंड टाइम्स कर दो, कितना आ गया? दो लाख दस हजार। ऑप्शन है यस, ऑप्शन नंबर डी मुझे यहाँ पे देखने को मिल रहा है सही उत्तर। क्लियर? जल्दी से नोट कीजिए, ये क्वेश्चन अच्छा था, ये क्वेश्चन काफी ब्रिलियंट क्वेश्चन था, इसको कहा जाएगा अच्छा क्वेश्चन। ठीक है, जल्दी से नोट कीजिए प्लीज।
ठीक है जी, चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखो कभी आपको ऐसा लगे ना डीमोरलाइज सारे होते हैं, ऐसा कभी नहीं होता कि भाई सबको सारी चीज जो चाहिए मिल जाती है, है ना, ये कुदरत का असूल है। तो फिर उसके लाइफ में एडवेंचर खत्म हो जाएगा अगर उसको कुछ मिल गया ना। सपोज करो आपने सोचा है गाड़ी लेने, सरकारी नौकरी लो ले लो, अगर आपको पहले ही वो गाड़ी मिल गई तो आप क्यों पढ़ोगे भाई, क्यों इच्छाएं पूरी करने के पीछे भागोगे? नौकरी क्यों चाहिए? ताकि सैलरी डिपेंडेंट बन सको, बस यही चीज़ है जो आपको आगे लेके जाएगी। बस दृढ़ निश्चय रखो, संकल्प रखो, नौकरी मिलेगी भाई, जरूर मिलेगी नौकरी। <coughs> चलिए जी, SSC CGL 2023 pre, X percent of 280 बराबर 15% ऑफ 240 प्लस 20% ऑफ 310, then the value of X is. करिए क्वेश्चन, देखो क्या दिया, एक्स परसेंट ऑफ 280 बराबर 15% ऑफ प्लस 20% ऑफ 310। देखो परसेंटेज यहां भी है, यहां भी और यहां भी, हटा दो, वरना क्या करोगे, डिवाइडेड बाय 100 करोगे फिर भी काटना पड़ेगा, ठीक है। यानी 280 एक्स बराबर किसके है, 15 गुना 240 जमा ऑफ 20 गुना 310। इजी क्वेश्चन है, कैलकुलेशन वाइज है। देखो यहां भी मुझे जीरो दिख रहा है, यहां भी मुझे जीरो दिख रहा है, यहां भी मुझे जीरो साफ साफ दिख रहा है, ठीक है। तो ये कितना होगा, 28x बराबर कितना हो गया, 15 दूनी 30, 15 चौके 60, 360 प्लस ऑफ दो कम दो, दो तीन छः, छः सौ बीस। तो अट्ठाईस एक्स किसके बराबर आ गया मेरे पास, या इसको मैं यहां भी काट सकता हूं, देखो चलो देख लेते हैं, छः तीन नौ नाइन एट्टी, ठीक है। तो काटो भाई इसको, 4 से काटो पहले, या 7 से काटो, सात चौके अट्ठाईस, फोर्टीन, वन फोर्टी टाइम्स, तो ये कितना आ गया 35 टाइम्स। तो एक्स के साथ साथ वैल्यू क्या आ गई, ऑप्शन नंबर बी 35 is the right answer. Clear, जल्दी से नोट कीजिए। <coughs> काफी इजी क्वेश्चन था, ज्यादा मुश्किल नहीं था ये। <coughs> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलिए। <coughs> चलिए देखो मंथली इनकम वाला दूसरा क्वेश्चन है प्री में जो आया हुआ है, ठीक है। The monthly income of a person was 80,000 and his monthly expenditure was 45,000। Income कितनी 80 और एक्सपेंडिचर, अभी मैंने आपको बताया था कि इनकम क्या होती है, इनकम होती है एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग्स। ये एक छोटा सा फॉर्मूला याद रखिए, क्लियर। <coughs> अच्छा, उसने क्या बोला, अगर मैं लिखूं इनकम, उस क्वेश्चन में सेविंग दी थी, बट अब यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे एग्जैक्ट डेटा मुझे दिया हुआ है भाई, है ना। मंथली इनकम कितनी, 80,000 and his monthly expenditure 45,000 plus of कितना, 35,000, ठीक है। Next year is income increase by 16%। देखो इसकी इनकम 16% इंक्रीज होगी, यानी 80,000 इंटू ऑफ सोलह बटे सौ, ये कितना हो गया, सोलह गुना आठ, या सोलह गुना आठ सौ कितना हो गया, आ, या सोलह अट्ठे कितना हो गया, सोलह चौंसठ एक सौ अट्ठाईस, वन टू एट जीरो, ये कितना हो गया एट्टी प्लस आठ छः अड़तालीस, one twenty eight double zero, बारह हज़ार आठ सौ, यानी हो गया nine two eight double zero, ठीक है जी। अच्छा नेक्स्ट क्या बोल रहा है, एंड एक्सपेंडिचर इंक्रीज बाय आठ परसेंट, ये क्या हो गया, आठ से इंक्रीज हो गया एट परसेंट, यानी फोर्टी फाइव थाउजेंड इंटू आठ बटे सौ, यानी साढ़े चार सौ गुना आठ, आठ सौ के बत्तीस, पाँच अट्ठे चालीस, छत्तीस सौ आ गया। ये कितना हो गया भाई, four eight six double zero. अच्छा अब इसको इसमें से माइनस करना, देखो कितना आएगा माइनस करके, प्लस आठ सौ में से छह सौ गए, दो सौ आ गया। अच्छा ninety two minus forty eight, four four two double zero, clear, four four two double zero. Calculation थोड़ी सी थी इसमें, पर ज़्यादा इतनी मुश्किल नहीं थी। अब क्या कह रहा है, परसेंटेज इंक्रीज इन सेविंग्स, यानी सेविंग्स पहले थर्टी फाइव थाउजेंड थी, अब कितनी होगी, फोर फोर टू डबल zero, यानी कितने का इंक्रीमेंट, बहत्तर सौ हुआ कितने पे, थर्टी फाइव थाउजेंड इंटू ऑफ सौ परसेंट, दो जीरो सौ दो जीरो कटे, ये कटा, ठीक है जी। देखो ये बीस कुछ आ रहा है, अगर बेसिकली मैं बात करूं कितना आ रहा है आपके पास, ये सेवन पाँच, सॉरी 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 सेवन फोर नहीं, यहाँ पे आएगा कुछ और ही कैलकुलेशन होगी। यहाँ पे कितना आना चाहिए, अगर बात करूं नाइन फोर, अगर आप बेसिकली इसको देखो माइनस करने में जाओगे ना, पैंतीस पाँच हजार और ये चार हज़ार से कितना ज़्यादा है, देखो पैंतीस चालीस हज़ार से कितना दिया बयालीस सौ, तो नाइन्टी टू हंड्रेड आ गया बेसिकली, डिवाइडेड बाय कितना thirty five hundred into of सौ परसेंट। क्लियर। चलिए जी, अब इसको मुझे कैलकुलेट करना है। अब कितना बचा मेरे पास, nine two zero divided by thirty five और परसेंट में, तो काटो जरा इसको, पाँच सत्ते पैंतीस, अगर मैं बेसिकली जाऊँ वन एट्टी फोर, अट्ठारह पंजे नब्बे, पाँच चौके बीस, तो one eighty four by seven percent. तो ये कितना आ रहा है मेरे पास, ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी फाइव के राउंड कुछ आ रहा है, क्या इतना ही बन रहा है, सात दूनी चौदह, सात छः बयालीस, twenty six point two nine percent आ रहा है फिर तो ये twenty six point two nine. Please note कीजिए। चलिए जी, क्या आपका भी इतना ही है बताइए प्लीज मुझे, क्या twenty six point two eight nine something कुछ आ रहा है? ठीक है, तो twenty six point two nine percent is the right answer. Clear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ रहा हूं मैं। चलो, two numbers are respectively seventeen percent and fifty percent more than third number, the ratio of two number is important है, इस मुश्किल नहीं है, आसान है बिल्कुल। देखो कैसे, अगर मैं बोलता सी मेरा नंबर है, पहला नंबर ए है और दूसरा नंबर क्या है बी। सेवनटीन का मतलब सत्रह बटे सौ, कि अगर मैं एक ही बात करूं, अगर सी सौ है तो सत्रह परसेंट ज्यादा हुआ तो कितना हुआ? आप बस ये सेवनटीन परसेंट को देख के एज्यूम कर रहे हो कि बहुत लंबी कैलकुलेशन हो सकती है। फिफ्टी परसेंट का मतलब वन बाई टू, इसका मतलब टू था तो ये कितना आएगा तीन, बस इतनी सी बात थी। इसको करो भाई, लिखो यहाँ पे सौ और यहाँ पे लिखो क्या दो, तो कितना आ गई टू थर्टी फोर, ये नंबर क्या था दो सौ और ये कितना था तीन सौ। बट मुझे क्वेश्चन में क्या पूछा, the ratio of two number कितना आएगा टू थर्टी फोर रेशो तीन सौ। तो काटिए जरा इसको, तीन सत्ते इक्कीस, तीन सत्ते इक्कीस, कितना बचा तीन अट्ठा चौबीस और हंड्रेड, तो ये थर्टी नाइन रेशो फिफ्टी आया मेरे पास, तो ऑप्शन में है, लग नहीं रहा होना चाहिए, चलो भाई है, लग क्यों नहीं रहा, आपके लगने से क्या होगा, बट है तो है। <coughs> ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, नोट कीजिए प्लीज इसको, इजी था। चलिए जी नेक्स्ट पे, चलो <coughs> ये था बड़ा सा इंपॉर्टेंट और कंफ्यूजिंग सा question. Two successive increment of thirty percent each is by what percentage more than two successive decrement of thirty percent each. सबसे पहले तो आप क्वेश्चन को कैसे करोगे, how will you approach this question, इस क्वेश्चन पे जाओगे कैसे। देखो क्या बोल रहा हूं, <coughs> अगर थर्टी परसेंट का इंक्रीमेंट, यानी थर्टी परसेंट का मतलब कितना हुआ तीन बटे दस, यानी ओरिजिनल फाइनल जो वैल्यू दस थी वो कितनी होगी तेरह, दस थी कितनी होगी तेरह, यानी सौ थी तो कितनी हो चुकी है वो यानी जब आपने इंक्रीमेंट किया तो बेसिकली वो कितने परसेंट आया, 69%। क्लियर। <coughs> डिक्रीमेंट करो, 10 से वैल्यू कितनी आ गई 7, 10 से वैल्यू कितनी आ गई 7, यानी जो वैल्यू 100 थी वो कितनी हो चुकी है अब 49, यानी कितने परसेंट का डिक्रीमेंट आया 51% का। क्या ये 51% आ चुका है? बिल्कुल। अब वो क्या कह रहा है भाई, ये इसका कितना परसेंट है, यानी कितने बढ़ा भाई 18, कितने पे 51 पे गुना 100%, तीन छिक्के अठारह, सत्रह तेरह, तो six hundred by seventeen percent. तो 17 ये कितना आ गया, वैसे ही करते हैं इसको, 510 प्लस 85 प्लस 5 में ऐसे ही होगा 17 17 17, देखो ये कितना आ गया 595 और 5, तो ये कितना हो गया 30, 35, 5 बाई 17, तो 35.29, 17 दूनी चौंतीस, सत्रह तीन इक्यावन, यस ऑलमोस्ट थोड़ा सा कम इससे, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही उत्तर है इसका। क्लियर। तो कैलकुलेशन को एक नया आयाम देंगे, कैलकुलेशन को एक नया नाम देंगे। क्लियर। चलिए <coughs> ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपका किसका है, इलेक्शन वाला क्वेश्चन है, वोटिंग वाला क्वेश्चन है। चलो, in a constituency 85% of total number of people on electric electoral roll cast their vote, मतलब टोटल जो था उसके 85% ने ही वोट किया। क्लियर है भाई। अच्छा, during an election 10% of the votes cast were declared invalid. जो 85% वोट्स आए ना उसका 10% इनवैलिड बोल दिया गया, ठीक है। If there were 3 lakh vote people on the electoral roll, मतलब टोटल 3 लाख थे, ठीक है, and Dharam secured 1,37,700 valid votes, what percentage of total number of valid votes did Dharam secured? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ट्राई करेंगे इसका आंसर, आप सोल्यूशन है आंसर इसका कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं जब तक सॉल्व करता हूं। देखो मैंने माना लिया टोटल मेरे पास है 100%, उसका 85% ने वोट किया, 100% 85% ने वोट किया, ठीक है जी। इसका 10% ना, इसका 10% यानी कितना, माइनस एट पॉइंट फाइव, वो क्या था, डिक्लेयर्ड इनवैलिड। अच्छा इसमें से 8.5 माइनस करना है ना, इसमें से पहले 8 माइनस करो, कितना हुआ 77, तो ये कितना का 0.5 करो, 76.5 आ गया। <coughs> मतलब इतने नंबर ऑफ वोट्स मेरे पास थे, ठीक है। चलो, if there were 3 lakh votes people on the electoral roll, मतलब 100% की वैल्यू कितनी दी है मुझे, 3 लाख, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी हुई आपके पास? थर्टी थाउजेंड ऐसे बोलो three into ten पर थ्री। <coughs> क्यों लिखा है ऐसे अभी बताता हूं मैं बिल्कुल, क्योंकि मुझे किसकी वैल्यू निकालनी है सेवेंटी सिक्स पॉइंट फाइव की। एक परसेंट की वैल्यू कितनी है, इतनी आ गई, तो मुझे seventy six point five percent की वैल्यू निकालनी है। तो इसका मतलब मुझे करना क्या होगा, seventy six point five into of three into ten पर थ्री, या मैं ऐसे करूं seventy six point five, seventy six point five, seventy six point five, इसको तीन बार ऐड कर लूं जब भी तो तीन ही होगा। पंद्रह का पाँच हासिल एक छः, अठारह एक उन्नीस का नौ हासिल एक सात दो चौदह सात इक्कीस बाईस, यानी two twenty nine five double zero. ये मेरे पास क्या था, वैलिड वोट्स। ये मेरे पास क्या था, वैलिड वोट। समझ आ गई बात? मैंने कैलकुलेशन को भी बोला ना, एक नया नाम देंगे, नया आयाम देंगे। वो क्या है कि आराम से कैलकुलेशन करो, कोई भीड़ घचीड़ वाली बात नहीं करनी, कोई ऐसी टेंशन वाला हड़बड़ाहट में काम गलत नहीं करना हमने। समझ आ गई बात? अब क्या दिया उसने, क्या बोला है, अब मेरे को ये बोला है, देखो चलो थोड़ी सी जगह बना ले भाई, बोला क्या है देख लेते हैं। वो ये कह रहा है मुझे <coughs> कि धर्म धर्म पाजी, धर्म पाजी ने कितने वोट लिए हैं, धर्म पाजी ने one three seven seven double zero vote लिए, कितने में से, two nine nine five double zero into of सौ परसेंट। यही बताना है। देखो अब मेरे पास मेरे पास पचास सत्तर पैंतालीस साठ, मैं पहले जाऊंगा छह से मल्टीप्लाई करने में, मुझे दिख रहा है कुछ यहाँ पे, क्या दिख रहा है देखो, अगर मैंने टू नाइन नाइन फाइव को छह से मल्टीप्लाई किया, एंड में जीरो चाहिए, ध्यान रखो कैलकुलेशन करते हो थोड़ा सा ध्यान रखो कि पांच को मुझे जीरो चाहिए, तो है तो दो या छह, दो तो है नहीं, छह से करो, छह पंजा तीस, जीरो तीन, नौ छह के चौवन और तीन सत्तावन, सात पाँच, नौ छह के चौवन और पाँच उनसठ, नौ पाँच, अच्छा नौ गया पाँच बचा, छह दूनी बारह और पाँच सत्रह। क्या ये इतना आ रहा है? क्या ये कैलकुलेशन सही है? टू नाइन नाइन फाइव को मैंने करना है छः से मल्टीप्लाई, तो कैलकुलेशन चेक करो जरा एक बार। टू नाइन नाइन फाइव को छः से मल्टीप्लाई करना है, कुछ गड़बड़ आ रही है, क्या गड़बड़ आ रही है चेक करो एक बार। आना तो इतना ही चाहिए। दोबारा देखो, two nine nine five into of, कुछ कैलकुलेशन ऊपर नीचे हुई है, छः पंजा तीस जीरो तीन नौ छः चौवन सत्तावन सात पाँच नौ छः चौवन और पाँच पाँच सत्रह, वन थ्री सेवन तो नहीं आ रहा। Let me check the calculation part again. चलो भाई गलती मिल गई, कल बिल्कुल ठीक रहा हूँ, बट गलती पता है क्या कि देखो ये कितना है, टू टू नाइन फाइव है, यहाँ के लिखा हुआ है टू नाइन नाइन फाइव, यहाँ गलती है। मैं भी कहूँगा कैलकुलेशन गलत क्यों आ रही है, चलो इसको करके देखते हैं भाई दोबारा।
चलो गलती पता चल गई, तो 2295, तो 2295 इसको करो खत्म, तो 2295 इंटू ऑफ छः, छः पंजा तीस, जीरो तीन, नौ छः चौवन सत्तावन, सात पाँच छः दूनी बारह, पाँच सत्रह, सात एक छः दूनी बारह, one three three one three seven seven zero. तो कितना आ गया option number D is the right answer. Clear? तो कैलकुलेशन की गलती ये थी यहाँ पे भाई two nine two two nine five था और यहाँ मैंने 2995 लिख दिया। क्लियर? इसीलिए मैं क्रॉस चेक कर रहा था बार बार। चलिए, तो प्लीज ये थे मेरे पास जो 2023 SSC CGL प्री में आए थे क्वेश्चन, और बिल्कुल बढ़िया तरीके से। क्लियर? तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए चैनल को, और as well as the video. Clear? चलिए चलिए मैं अब फिर बता दूं, अगर आप SSC CGL 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो we have a mind blowing आपके लिए ऐसे बोल सकते हैं कुछ, है ना, बड़ा सा वर्ड यूज कर लेते हैं कोर्स, जिसमें क्या है जो 7500 का ना होगा अब कितने का फोर, सिर्फ और सिर्फ 4999 का, ठीक है। जिसमें क्या है असिस्टेंट ऑडिट, जैसे कैसी कैसी पोस्ट है, कैसे कौन सी कौन सी आती है भाई, ऑडिट ऑफिसर हो गया आपके पास, एग्जामिनर हो गया, सेंट्रल एक्साइज इंस्पेक्टर हो गया, है ना, बहुत सारी पोस्टें हैं। क्या मिलने वाला आपको, आपको मिलेगा इसमें video course, PDF, test series और करंट अफेयर्स। क्लियर? आप व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, आप Micro Course के थ्रू भी तैयारी कर सकते हैं। कैसे करेंगे Micro Course के थ्रू तैयारी, मैं आपको फटाफट बता दूं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दिया गया है। क्लियर? <coughs> चलो देख लेते हैं जरा इसको। <coughs> चलिए, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको फुल कोर्स का, Micro Course का और व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया जाएगा। क्लियर? देखिए यहाँ पे सब सब्सक्रिप्शन हैं, वीडियो कोर्सेज हैं, टेस्ट सीरीज और यहाँ पे Micro Courses देखने को मिल रहे हैं। चलो सबसे पहले 10 डिजिट का मोबाइल नंबर डालेंगे तो टीम आपसे अपने आप जुड़ जाएगी। ठीक है जी। यहाँ पे देखिए जैसे जनरल स्टडीज का पूरा दिया है आपके पास, करंट अफेयर्स का, कंप्यूटर का है, मैं एप्टीट्यूड की बात करूंगा। ठीक है, पूरा बंडल आपके 1748 का है, 1748 रुपये का पूरा बंडल दिया गया। बट अगर मिक्सचर एलिगेशन, सिर्फ मिक्सचर एलिगेशन करना फोर्टी सेवन रुपये मिल रहा है, और हर एक लेक्चर के साथ जहां पे वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल है हर चैप्टर के साथ आपको 6 मिनट का ट्रायल मिल रहा है, तो ट्रायल देख के आप वीडियो लें। ठीक है, आप उसको परचेज जब करना तो ट्रायल देख लेके कीजिए, ऐसे नहीं। देखो आपके पास 3 लेक्चर्स हैं, एक वेब नोट्स और 382 एमसीक्यूज हैं। ये एमसीक्यूज नहीं, एक तरह से आपकी टेस्ट सीरीज भी हो सकती है, जब जुड़ेंगे तो आपको अपने आप पता चल जाएगा। ठीक है, 3 लेक्चर से एक वेब नोट्स है, वेब नोट्स में चैप्टर की थ्योरी, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो सकते हैं। ठीक है, जैसे नंबर सिस्टम हो गया आपका, आ, simple interest, profit loss, AGs हो गया आपका, पार्टनरशिप, एलसीएम, एचसीएफ, पाइप सिस्टम, बोट एंड स्टीम। देखिए अभी हम परसेंटेज कर रहे थे, सिर्फ और सिर्फ 76 रुपये में 8 लेक्चर्स हैं, 4 वेब नोट्स और 358 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। क्लियर? तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, और सारे के सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं स्टूडेंट्स, तो आज ही ज्वाइन कीजिए। थैंक यू। और 6 मिनट का ट्रायल लेना मत भूलिए प्लीज। Thank you.